प्रति दिन भगवान महाकाल के दर्वान में जाता हूँ अर्शिद्धी मंदिर जाता हूँ और लगभग शुक्रवार की दिन में आपे मुलाना मोश साप के आभी माथा टेकने के लिए आता हूँ और जैसा कि आपने पूछा है किया क्या दुआएं कबूल हुई है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मुझे यहां कुछ मांगने की अवशक्ता ही नहीं पड़ी है मैं जब भी यहां पर आया हूँ और मैंने जब भी यहां पर माता डेका है मुझे कुछ मागने की जरूती नहीं पड़ी है मालिक ने मुझे पेले ही सब चीजों से नवाज दिया है और पिछली बार भी जब मैंने यहां पर सचीव का प्रेस क्लब का चुनाव लड़ा था तो मैंने भगवान महकल की पूझा अर्चना के बाद मुलाना मोसाब के हां पर आकर दूआ मांगी थी कि मुझे सेवा का मुका मिले और निश्चित ही यह दूआ मेरी कभूल हुई है और अभी भी जो मैं चुनाव लड़ रहा हूं मुझे उम्मीदीनी विश्वास है कि मैंने जिस तरीके से दो साल तक पत्रगारों के हित्मे काम किये हैं पत्रगारों के साथ मिलके उनकी भावनाओं के अनुरूप में न खरा उतरने कोशिश की है तो इस बार भी मुझे सारे वरिष्ट पत्रगार और आश्रवात दाता निश्चित रूप से अपना आश्रवात देंगे और मुझे कामियाबी हासिल होगी एसा मुझे पूर्ण विस्वास है और इनी दुआओं के लिए मैंने यहाँ पर माथा देखा है चुकि मैं अकस्मात यहाँ पर आज जुम्मे का दिन है और मैं अकस्मात यहाँ पर माथा देखने आया तो आप लोगों की नजरे करम हुई और आपने मुझे देख के और मुझे कहा कि निश्चिती आप यहाँ पर आते हैं और आपके दुआ इस बार कबूल होगी मुबारक बाद आपने दी हमारे साथ मकसुद अली जी जावेद भाई जी और हमारे नूर साहब और भाई जान आप लोगों ने जो दुआएं किये निश्चिती यह दुआएं कबूल होगी इसे मेरी सोच है इसे मेरा विश्वास है यह हमारे बीच विक्रम जाट जी थे और यह मरकज इनसानियत का मरकज है भाईचारे का मरकज है हिंदु-मस्लीम एक्ता का जो है मरकज है तो यहां हर मजभ औ मिल्लत का इनसान आता है और अपनी दौाओं को कुबूल पाता है हर मुराद इस दर्स से पूरी होती है तो यह हमारे बीच एक ऐसा आस्ताना हजरत निजाम الدین महभूब इलाई के आप खलीफा हैं और आप इस बसावट के अदबार से भी देखेंगें तो गंगा जमनी तहजीब का गहवारा है यह सामपरदा एक स्वार्थ की जीती जागती मिसाल है चारो तरफ मंदीरी मंदीर हैं बीच में आपका आस्ताना है और मैंने देखा है मेरी आज यहां पर जो है सात्वी पीड़ी चल रही है तो मैं सेकड़ों वर्षों से मज़रे बज़र्गों से भी यह मैं को सारे मज़ईब के लोग यहां आकर मननत मांगते हैं और हमसे जादा दिगर मजईब के लोगों केहां मुरादे पूरी जल से जल होती है ये दरबार आस्ताना हजरत मुलाना मुचिश्टी रहमतुल्ला अले का है आपका आस्ताना हजरत लब शिप्रा पर मौजूद है और इसी तरह से जो है बहुत सारे लोगों का बात लंबी हो जाएगी तो फिर हम इसी दौाओं के साथ और इनी के साथ अपनी बात को खत्म करते हैं और फिर से दोबारा हम इनको मुबारक बात पेश करते हैं आस्तानी की ओर से मुबारक बात पेश करते हैं हम अपने पूरे गुरूप की ओर से मुबारक बात को पेश करते हैं कि तरफ से भी मुवारुट पाद पेश करते हैं चेनल की तरफ से मुवारुट पाद पेश करते हैं कि आप के हर मुराद निहांसे पूरी हो इस एक साथ प्रेप अपनी बात फूर्प अजव हमारे बीच वरिस्ट कांगरेस नेता कलपसंग करें